वल्लबगड जहांपे मेरे मामा, कुमर, अभिमन्यो प्रताप सिंगी हवेली और जमीन है उनका कोई वारिस नहीं है क्योंकि उन्होंने कभी शादी ही नहीं की इसलिए कुछ दिन पहले उन्होंने मेरी छोटे भाई अमरित को फोन किया और उसे वल्लबगड बुलाया ताकि वो उसे उनका वारिस बना सके अचानक रास्ते में किसी लिए कजरी का दिया हुआ श्राप उसका ये आदम खोर बेटा पूरा कर रहा है शीतलपूर जंगल के जानवर वल्लबगड के जंगलों में आ जाते हैं पानी के खोज में कि हर प्रकार से संभव है कि वहां से एक तेंडवा यहां आ गया हो जिसके कारणवश पिछले इतने दिनों में ये गाए बकरीब हेड़ मारी गई है और अंत में अमरिज सिंग जी ऐसा है तो हम तेंडवा के अटेक को रूल आउट नहीं कर सकते हैं मैं आदालत से विनती करता हूं कि मेरे मुवक्किल को बेल पर छोड़ा जाए 24,000 के मुचले पर बेल मन्जूर की जाती है कांते हैं क्या आपने उसका चेहरा देखा था नहीं सब कुछ इतनी जल्दी हो गया कि चेहरा ही नहीं देखा ये आपके हाथ में खुरोच कैसे है वो पता नहीं अचानक कैसे लगा किडी मीठी गोली बुलवा काता था हाँ और दव्य अगर तुझे ये बात पता है तो बुलवा को जिसने फसाया उसे भी ये बात पता होगी तरह सोच बुलवा मुझ पर हमला क्यों करेगा मुझ पर हमला उस व्यक्ती ने किया है जानवर के भेस में जो नहीं चाहता कि में एक एस लगूँ किस बुलियाद पर हम आपकी सिफारिश से कुलिए से डिवार का मान रखखा है बोलिए बोलिए ने चुपक्यो है आपने अपने अयाशाव केचल से अपने बाप-दादा की इज़ती नहीं वेली की मान पर यादा भी ताव पर लगा दी है बस एक मुखा दीजे हमें राजमता कसम भवानी मा के हम सब छोड़ देंगे सब छोड़ देंगे बस एक बार चचासा हमें अपने जिम्मेदारियों का बोच सौब दे हम उने वो बेटावन कर दिखाएंगे जो उने कभी नसीब नहीं हुआ आप इस मौश के लिए राजमाता ही नहीं बलकि देवी हो देवी आपका कहा चचासा कभी नहीं टालेंगे बस एक बार हमारे सिफारिश आप उनसे कर दिजिए हम आपके कहे पर उम्र भर चलेंगे यह हमारा वादा है वादा है हमारा नहीं नहीं मुश्किल की घड़ी के समय सिर्फ अपना ही खून काम आता है अभी मन्यू बेटा रनवीर ने हमें वचन दिया है वो इस हवेली पर हमारे खांदान पर कोई आँच नहीं आने देंगे चचा साथ अब हम सुदर चुके हैं बात वो नहीं है रनवीर अमरित के साथ जो भी कुछ हुआ उसके बाद हम नहीं चाहते कि तुम्हारे साथ या परिवार के किसी भी व्यक्ति के साथ ऐसा है तुम्हें वारिज बना के हम उस दरिंदे का शिकार नहीं मनाना चाहते तो फिर आपका क्या ही रादा है वही जो पहले था हम अपनी सारी ज़दर किसी इंसान की नाम नहीं बलकि गिर्जा देवी ट्रस्ट के नाम करते हैं सत्तर करोड ट्रस्ट के नाम अभी मन्यू बेटा पुर्खों के इतनी महनत से कमाए हुई दौलत को आप इस तरह से दान नहीं कर सकते इस पर सबसे पहले आपके अपनों का हक है पर राजमातर तुमें हम पर भरोसा नहीं बिटा तो फिर कल ही वकील को बुला कर वारिस रणबिर को करार दीजिए इसी में हम सब किभलाई है आपके चेहरे पर यह जो बारा बजे हुए है उससे यह साफ साफ पता चलता है कि आपने हमारी अंदर की बाते सुन ली है जाइए हमारे वकील को बुलवाईए यहाँ कल सुबह चेचासा को नई वस्यद मनवानी है आप को नई गया रनवीर साथ हलो हलो रनवीर नहीं कुवर जी बोलो कुवर जी के बड़े कुवर साने तन्य वारिश होना दिया के अब वल्लब गड़ के राजा हम है हम इसमें फाइदा तुम्हारा भी है ठेके दर यह बढ़ने वारी है तुम्हारी पर उश्यारी से है तन्य वह याद ना श्राप जो भी वारिश बड़ा उसकी मौत किस माय किलाल में हम्मद है जो हम परवार करें अब बस मैं और तुम इसके बीच में अगर कोई आया उसका इलाज है हमारे पास है नाड़ी निकालो हमारी पर तुम्हारी निकालो हमारे जो हमारे इनकालो हमारे अगर और इनकालो आपनाव और यही मारा इंदकालो कोगः कर दो कर दो कर दो किस्नेयर करें पत्तर है अजम थो इसे बल्लब गड़का राजकुमार आँ को वह सुआ कि वह से वह सुआ वह सुआ है कोई आपका आपका यहाता है कि वह दो हुआ पादष्व वल्लब गड़ के कुवर का हुकुम है, सामने आउप, यहाओ वरनाप वल्डवार का अवाई कर दो दो वाई का अवाई पुल्वा, पुल्वा, पुल्वा. पुल्वा? उल्वा, पुल्वा? क्या है, क्या हुआ। इस तरह से कि बढखे हो। बुल्वा, हुआ को बदी गल्ती किये तुझे चोड़के तुझे जबेज़को निगा। अरे, रुके, क्या कर रहे आप। जड़, जड़ हुकुमसा, पहले अमृत और अब रनवीर कुमर भी मन्यू रनवीर को अपना वारिस बनाना चाहते थे और उस रात रनवीर पर भयानक हमला हुआ रनवीर ने अपनी बंदूख से हत्यारे पर गोली चलाई और वो गोली यह है जो पुलिस को बुलवा के हाथ में गड़ी हुई मिली लेडी यह अभी भी आपको लगता है कि यह काम किसी तेंदवे या भेडिये का है रनवीर की चलाई ही गोली इस बात का सुबूत है कि उसे इस बुलवा ने मा रहा है बुलवा बुलवा निया अधीश महुदे को बताओ कि तुम पर गोली किसने चलाई जब तुम पर गोली चली तुम्हें गोली लगी कहा थे तुम क्या कर रहे थे यह नोड़ बुलवा यह कहना चाहा रहा है कि जिस समय से गोली लगी यह जंगल में लखड़ी काड रहा है यह डर कर अपने घर की और भागा जहां जब इसने पुलीस को देखा तो यह जंगल में जा कर छिप किया जहां से पुलीस ने इस से पकड़ा हाँ हाँ, आपको तो अभी भी इसका बयान सच्छा लगेगा बुलवा का कहना जूट होने का अभी कोई कारण नहीं है मिस्टर शेखावत इस जानवर ने मुझ पर भी हमला किया था, इसलिए मैं जानता हूँ कि ये जानवर बुलवा नहीं है ए केडी जी, केडी जी, ये इंसान आपको बेवकूप बनाने की कोशिश कर रहा है आई बात समझ मैं? नहीं, नहीं मिस्टर शेखावत, मैं नहीं समझा इस केस में ऐसी कई बाते हैं जो मैं समझ नहीं पारा, जैसे की मुझावर सिंग जी, इनकी बातें तो बिलकुल नहीं समझ में आ रहे हुझे मारी कौन से बात समझ ना आ रहे हुकम यहीं मुझावर सिंग जी, कि दोनों हत्याओं के बात सर्वप्रतम आप घटना स्थल पर कैसे पहुंच गई यहीं ऐसा तो नहीं कि आपने अपने विरुद सारे सबूत मिटा कर वहां बोलवा के विरुद सबूत स्वयम भाड़ा ले हूँ हो सकता है के कह रहे हो आप, होकम हम जंगल के ठेकेदार हैं, काम से मारा जंगल का दोरा करना मैं क्या जानबर दिख्खूँ ना, ना, ठेकेदारी से, याद आया भी, क्या, रणवीर ने मृत्यू से पहले, आपको ये वचन दिया था कि अगर वो कुवर बन गया, तो अपने दबाव से वो सारे ठेकेदारी का काम आपको दिलवा देगा, पुल, सड़के, इत्यादी, इत्यादी, सब कुछ आपको दिखा देगा, जै किसने कह दिया आप से, आप ही के टेंडरों से, जो मुझे रणवीर के घर से प्राप्त हो, वो टेंडर रणवीर के द्वारा आप कोवर साब को भेजना चाह रहे थे, चाह रहे थे ना, उकम, इस तरह से रणवीर की मौत से तो महरोई नुक्सान से, आप केवल ठेकेदारी करते हैं या कभी वकालत भी, पहरा बात तो सही है, ये बताईए कि, मुर्तियों से पहले नवीर ने जो अंतिम फोन किया था, वो आपको किया था, क्यों किया था? हाँ, हुकम, अपने वारिज बढ़ने की खबर सुनाने के लिए, अच्छा, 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 ये खबर सुनाने के लिए, इसका अर्थ ही हुआ मजावल सिंग जी की, आप एकलोते बाहर वाले हैं, जिसे इस बात की खबर दी, तो मन ने मार दिया उसको, देखो हुकम, यो सब इसका किया दरा है, पुलुवा का, अरे ये जायन का बेटा है, अपनी मा का बदला चुकारा से है, रूप बदलने वाला दरिंदा से हो, जनाब, अगर ये दरिंदा है भी, तो मुझे इससे कोई डर नहीं है, आप मुझे बस इसके साथ, दो गंटे छोड़ दो, मैं इसको उल्टा लटका के, अपने डंडे से इससे सच उगलवा लुआ, और अगर मैं ये नहीं करवा पाया तो, तो मेरे मूँ में खाक बर दिन हाँ जी, तो? ये या, रणवीर सिंग जी के मिर्च शरीर के पास ये टूथ पेक पाया गया, आपका है? हाँ तो, जब हम लाश का पंचनामा करने गए थे तो, तब हो सकता है, बांगिरादी हो? नहीं, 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 जब हम पंचनामा करने गए थे तो ये टूथपिक आपके मूँ में नहीं था, ये मैं नहीं कह रहा, ये आप हीखी अपनी पुलीस टीम कह रही है, वो मेरा हुई नहीं सकता, क्रोकिल जब मेरे को तो समझ में ये नहीं आरा कि आप मुझे क्यों लप करती को बुलवाते हैं जिससे आधिक बुलवा को और कोई नहीं जान सकता जो इतने वर्शों से कारागार में समय काट रहे हैं बुलवा की माता जी कजरी की इजादत हुष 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 कि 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 समय का पैया कि आज फिर वहीं आकर रुग्या है एक बार फिर मारे साथ इतिहास दोहराया जा रहा है कि मारे को डायन कह कर हत्यारण बनाकर मारे को यह लोगों ने सजा दिड़वा दी थी और आज आज मारे छोड़े के साथ भी यही इलसाब डाल रहे है अरे मारे साथ तो थारी दुश्मनी थी लिकन होकुम मारे छोड़े ने क्या किया इसे क्यों लिया यहापे कजरी कजरी आसे चपीस साल पहले तुने कुमर अभिमन्यो सिंग को श्राब दिया था ना कि जब तग थारे बेटे को उसका नहीं मिल जाएगा वो कुमर अभिमन्यो सिंग के हर बार इस से अपना बदला लेगा दिया था की नहीं अगर मारे को पता होता, इमारे कुछ भी कहने से, मारे चोरे पर इतनी बड़ी मुसी बता जावेगी, तो कभी कुछ ना कहती, एक शब्द ना बोलती कुवर अभी मन्यू सिंग, थारे सौ जुट बढ़ने से, एक सच ना छुपेगा, बुलवा थारा चोरा है, तु भड़े उसके नापना, लेकिन उसको इस तरह सजा तो ना दे अरे पर वल्लब गड़वाले तो शुरू से इसको आदम खोर कहके बुलाते हैं, कि नहीं? यह इंड लोगों की तरह ना है, आम आडवी की तरह ना दिखे हैं, लेकिन क्या यह जाड़े है कि इसके हाल क्या, यह कौन जिम्मेदार है, यही लोग जिम्मेदार है अजयी जी, क्या कहना चाहरे हैं? जब यह मारे पेट में था, और मारे को खवेड़े से निकाल दिया था, तब अजयी दो उसमार का सर मारे पेड़ें मारे बेचारे उलाथ में हुगे ऐसा गहरा असर, कि वो ऐसा पाईज निकला तो यह किसका कसूर है? मारा? कि मारे चोरे का? कि मारे भूटी किसमत का? के इन लोगा का जो इतर बैठ है? किसका कसूर कि मारे प्यार को तो ना समझ पाया लेगें क्रेपा कर अपने छोरे के बेगुणाई से मूह तो ना समझ पाया ना मोड उसे इस तरह सजा तोड़ा दिलवा रजवानी जी अब आप जा सकते हैं कल फुबा ही नई वसियत बना के लिए येगा जी कुमर साथ वसियत तियार हो जाई है जी हमने फैसला कर लिया राजमता हम अपनी सारी जैदाद मलरा बुलवा के नाम कर रहे हैं कजरी के साथ जो हमने अन्याय किया उसका बस अब यही एक प्राश्चित है क्या हो क्या गया है अपको अब एक डायन की बेटे को अजरी एक डायन नहीं है नहीं उसका पेटा मेरा बेटा एक धरिंदा हम बहग गए थे बस अब और नहीं परुकुम बुलवा तो जेल में और जब तक केडी पाठक जी है हमें उमीद है कि वो बुलवा को इसके से रिहा करवा ही लेगे अर अगर ना रिहा करवा पाए तो ऐसा हो कर रहेगा कल ही वसियत बदली जाएगी बस अब और नहीं वल्लव गड़ में आब और मोते नहीं होंगी असली वारिश को उसका जनम सिदाधिकार मिल कर ही रहेगा मैं सोच रहा था कि अमरित और रणवीर की मृत्यू से फाइदा किसका है केड़ी इससाब से तो सबसे ज़्यादा अनीता का यह है जो तुम्हारे पास ही केस लेकर रहेगी क्योंकि वही कलोती सगी रिष्टेदार बचिये कुमर के हाँ लेकिन जिस दिन कुमर जी जाएंगे उस दिन से इस रियासत की करता धरता राजमता सिद्धी देवी होगी केड़ी मुझे तो लगता है कि जो वारिस बनेगा हो मरेगा इसलिए जितना जल्दी हो सके कुमर सापको अपने सारी जाएदा ट्रस्ट के हो आले कर देदेनी जी अब ट्रस्ट का कुनकुन करेंगा गिरी जा देवी ट्रस्ट यर्दवे इस ट्रस्ट पर मुझे ज्यादा ट्रस्ट नहीं पता लगा जरा कि इसके लॉकर की चावियां और बैंक की चेक बुक्स किसके हाथ में रहती है तुम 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 इसके हाथ कैसे तुम छुम नहीं नहीं करने डिल का डुम अधर बड़ और दुम रुटने जे पहले ही कुम अगे जान चली गई जान चली गई या निकाल ली गई एड दो नहीं अव्त्र पोस्ट्वार्टम एड़ा नहीं मार्डर है अच्छा आपको कैसे बता इस तक्ये पर कौर्ण साब के मुझ के बाल है जब इस तक्ये से कौर्ण साब का मुझ दबाया गया तो जाहिर है कि कौर्ण साब ने उस हत्यारे से लड़ने के कोशिश की होगी और उसी हाथा बाई में कुमर साब के हाथों में हत्यारे के बाल आ गए वल लबकड का हत्यारा कोई जानवर ये कोई दरिंदा नहीं है कोई इंसान है कोई बंदा ये बंदी वाँ Mr. Dhabib आपने आफ ड्यूटी होते वे भी ड्यूटी में हमारी जो मदद की है उसके लिए थैंक्यू वेरी मच और अब इस बाल के जड़िए हम इस मर्डर के पिछे की खाल का पता लगा लेंगे ये कैसे हो गया कुमर साब ने तो मुझे आज सुमे बुलाया था आईए वकिल जो महार चाहते हैं आई जी कुमर साब ने खुद कहा था मुझे कि वो अपनी नई वसियत अपने बेटे बलराम के नाम करना चाहते है और इसी लिए मैं अगली सुबह हविली गया लेकिन सर तब तक बहुत देर हो चुके थी तो क्या अब ये सारा धन ये पूरी संपत्ती गिरिजा देवी ट्रस्ट को जाएगा जी नहीं हाला कि वारिस करार करने से पहले कुमर यही चाहते थे कि सारा पैसा इसी फंड को मिने ये गिरिजा देवी ट्रस्ट वही फंड है जो उन विद्वाओं के लिए है जिनके पती पुलीस में नोकरी करते हुए मारे गए जी हाँ और इसका संचालन करते हैं यहां के प्रमुखनेता शिरी रामचरन सिंग और पुलिस की ओड से उसे देखते हैं शिरीफते सिंगी तो जब जाने वाले की न पत्नी हो न पुत्र हो न पुत्री ऐसे में स्वतेय बेटे की वारिस उसकी मा बन जाती है राइट राज माता जी राज माता जी कल रात को आप कहा थी मेरा पूछने का आर्थ यह है कि जिस समय को वर साब की हत्या हुई उस समय आप कहा थी हम अपने कमरे में थे और इससे पहले कि आप कुछ और कहें हम आपसे सिर्फ इतना कहना चाहते हैं कि हम सौतेले ही सही लेकिन कुवर की मा थे और एक मा अपने बेटे की जान लेना तो दूर ऐसा सपने में भी कभी नहीं सोच सकती वैसे भी कुवर साब की जान नीन में गई अच्छा ये किस ने कह दिया आप से क्योंकि जो पोस्ट मॉटम रिपोर्ट मेरे पास है उसमें तो साफ साफ ये लिखा है कि जोर जबर से उनकी सास रोकने के कारण होई थी और एक और बात उनके मृच शरीर की हाथों में एक बाल पाया रिया यूर और बुबाल राजमाताजी का है इन्होंने कोवर साफ की हत्या की है इससे पहले कि कोवर साफ किसी और को अपना वार्ष गोशित करें तुम्हें सोप यहां कैसे नहीं अभी मन्यूसेंग को नहीं मारा जूट बॉल यह और अधा यह उरत मुझे तो पहले से इन पर शक्त था यह सब कुछ इनों नहीं किया है पहले तो मेरे भाय अम्रित को मार दिया विद्रंविर को और आपको यह नहीं हमने ऐसे कुछ नहीं किया है यह राणनर राजमाताजी ही है असल हत्यारिन इन ही ने यह पूरा शड्यंत रचा इन ही ने बेचारे बुल्वा को इन हत्याओं के आरोप में बसाया कहिए राज माताजी आपने किया या नहीं? नए... हमने अजसा कोछ नहीं किया यह... राज माताज.. राज माताँ.. काश, यह दौर्या हमारी जान हिरे लेता, कम से कम एक माह पर उसके बेटे के खातल का अलगता, हम, हम मारेंगे अभी मन्यों को, आप इस बात को दिल पर मत लिजे राजमाता, यह किसी की गहरी साजिश है, कोई आपके वंच पर वार करना चाहता है, बसाना चाहता है अब को, बुलवा, कजरी, लेकिन वो दोनों तो पुलिस की हिरासत में है, फिरेसा कौन है, जो इस हवेली के वारिस का दुश्मन है, जो भी है, ज्यादा तिन पचना पाएगा, इससे पहले कि अब कुछ और हो, हम इस किस्से को यहीं खत्म कर देना चाहते हैं, इसलिए हमने राज आज विने जी को आज रात ही बुलाया है वसियत लेकर, अब हम को अर सा की आखरी खुआईश को जरूर पूरा करेंगे, सारी जादाद अब ना गर्जा देवी ट्रस्ट के नाम होगी और ना हमारे, अब हम उसे बुलवा के नाम करेंगे, या अब क्ये कह रहे हैं राजमा यह हम से और आप से बहतर कोई नहीं जानता, यह सब हमारे कुनाहों के सजा मिल रही है हमें, काश, काश हम इतिहास पदल सकते हैं, काश सब कुछ ठीक हो सकता ह। केड़ी कुमर की मौत के बाद अब बुलवा पर से शख हड़ जाएगा, जज को लग रहा हुआ कि सब के पीचे किसी और का हाथ है, बुलवा पर से शख तभी हटेगा दवे जब असल खिलाडी सामने आएगा, यह केस भी इस शत्रंच की खेल की तरह होगी है, शत्रंच की की विसाद का सबसे ताकत वर मौरा, रानी, और जब तक रानी है, तब तक शाय देना बहुत कटिना, करी मौरा, करी मौरा कि ते रानी कि अर दिष्वेश sound कोई है तो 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 आप ठीक तो है न वह आन्दर अंधर जानवर तरे इंदा चल के देख चल के आओ चल लो अंधर तो कोई भी नहीं है महिपाल जी कहा है जाको उन्हें साफधाल करो जल दी जो हुकुम्रार मारता है महिपाल जी महिपाल जी संभू क्यों यहाँ अभेरे मी दरिदा कोई आए तो राजमाता वर ठीक सेया जी लेकिन महिपाल जी महिपाल जी महिपाल जी महिपाल जी पर हमला हुआ आप वहां उपस्तित थे जब कोवर साब की हत्या हुई तब भी आप वहां उपस्तित थे क्यों हाँ क्यों किसी को नमारा कोवर साहरी सवेली का पुराणा वफादार सु अरे बाप दादा ने सेवा किया इस बंच की भी भला मैं अपने यह अंदाता को क्यों मारूंगा हाँ आप कोवर साहब के पुराने वफादार इसी लिए तो कजरी और बुलवा के सबसे कड़े विरोधी आप ही थे आप ही ने कजरी को डायन और बुलवा को तरिंदा साबित करने का पूरा प्रयास किया है कहीं इसी वफादारी के चलते बुलवा को फसाने के लिए आपने यह सब किया हो कहीं इसी वफादारी के चलते आपके कोवर साहब की जान गई हो आप ठीक कह रहे हैं वकील साथ, कजरी को फसाने पीछे, बारा और राजमाता का ही हाथ है, हाथ से जब्विस साल पहले फल्लब गड़ में जो खून, तूटे पुल के हाथ सो की वज़ा से हुआ, हमने उनका फायदा उठा कर, कजरी को डाहन बना कर, उसके घर में टोने टोटके का सामान टलवा कर, कजरी कोट बसा दिया, महिपाल जी, कृप्या कर अदालत को बताईए कि ये सब आपने क्यों किया, क्योंकि कुमर साब, कजरी के प्यार में अंधे हो गएते, अपने कुल और खानदान के इच्चत को दापर लगा दिया था उन्होंने, एक, एक बंजारण के लिए, जो राजमाता को मंजूर नहीं था, और मुझे भी, आपके इस सच से कजरी जी के खुए हुए साल लौट कर तो नहीं आ सकते, किन्तु आपके सच बोलने से कजरी के बेटे बुल्वा की जान बच सकती है, उसे न्याय बिल सकता है, बोलिये महिपाल जी, सच बोलिये, लेकिन मैंने किसी को नहीं मारा, वकील साप, और ये तरिंदे का चोगा आपके कमरे में क्या कर रहा है था, महिपाल जी, माने कुछ नहीं बता, कुछ नहीं बता, जाहे तो किसी के भी सोगत ले लिजे, अपने किसी को नहीं मारा, किसी को नहीं बारा जच्छा, किसी को नहीं बारा अहिपाल जी, मैं चाहता हूँ कि आप छोटा सा मेरा काम करें ये लीजी, मैं चाहता हूँ कि आप लिखें इस पर कि मैं अत्यारा नहीं हूँ लिखें अमस काफी है पेडी जी, किस सोच में पड़ गए? मैं जानना चाहता हूँ कि आपको किस पर शक है? क्या लगता है आपको? कौन अंतिम बार कौन आया था आपके खक्ष में? आया तो बचे की आदमी था बुलवा के केस के बारे में हमें बताने और वो थे इंस्पेक्टर फते सिंग क्या ये संभव नहीं कि फते सिंग जी नहीं ये चोगा आपके कक्ष में रखा हो समग है? बाएं हाथ का प्रयोग करने वाला व्यक्ति ही कर सकता है और इस केस से जुड़ा हर व्यक्ति ADC महिपाल जी समेत राइट है याने की दाहिने हाथ का प्रयोग करते हैं आप अपते सिंग जी कौनसे हाथ का प्रयोग करते हैं जी मैं भी दाया आथी प्रयोग करता हूं अक्का चलिए तो इस इस बैट पर आप अपना नाम लिख करें क्या हुआ नाम याद में यादा क्या नाम है आपका? पातेजिंग क्यों रॉन इचे इची फतेजिंग जी गंदी हस्तलेग है आपकी फतेजिंग जी या तो वाकई आपकी हस्तलेग गंदी है या तो आप जूट बोल रहे हैं या फिर आप क्योंकि अदालत को गुमराह करने के लिए आपने दाहिने हाथ से अपना नाम तो लिख दिया लेकिन जब रिफ्लेक्स एक्षिन की बारी आए इस वाभाविक प्रतिक्रिया तब आपने अपने पाए हाथ का इस्तमाल किया जिसका यह अर्थ होता है कि आप पाए हाथ का प्रयोग करते हैं आप लेफ्ट हैंड़ेड देखो आप एक अफसर को एक्यूज लगा रहे हो मैं लेफ्टी हूँ इसका मतलब ये निये कि मैं कातिल हूँ तो फिर आप एक अफसर होकर अदालत में जूट बोल सकते हैं कि आप दाईने हाथ का प्रयोग करते हैं क्यों जूट बोला आपने जनाब वो मैं थोड़ा डर गया था तरना तो स्वाभाविक है क्योंकि आप ही है वल्लब घड़के वो तरिंदे तो फकड़े गए तो दरेंगे ही क्या सबूत आपके बस ना किसी ने देख आपका मुझे मारते हुए बुलो देखिए देखिए केड़ी पाठक जी बिना गवा और बिना सुबूत के एक सरकारी अपसर पर इलजाम लगाना एकदम गलत है आई बास समझ में येस केड़ी तुमारे पास कोई गवा है मेरे पास चश्मदीद गवा है जिसके कारण हम सब यहाँ अदारत में उपस्ते थे बुलवा बुलवा तुम पर जिसने गोली चलाई तुमने उसे देखा था ना किसने चलाई थी तुम पर गोली बुलवा तुम पर गोली किसने चलाई थी झालवा है कि यूर और चश्मदीद गवा का ये कहना है कि इन पर फते सिंग जी ने गूलीच रहे थी ये जूट बोल रहे हैं अब आपको पश्ट रूप से जंगल में देखा है आप ही ने रनवीर सिंग की गन चुराई इस पर गोली चलाई आप ही ने रनवीर की हत्या की देखा वकीर जाब अब आप कुछ भी बोले जा रहे हो जब मैं कह रहा हूँ कि इसने मुझे देखा ही नहीं वाँ पर इसने वहाँ आपको देखा है आप जंगल में थे जनाब जनाब यह आदमी जूट पोल रहा है मैं वाँ जंगल में जब था ही नहीं और यह सब मैं क्यों करूंगा जनाब कुवर सिंग की सत्तर करोड की संपत्ति किसी वारिस को न जाकर गिरिजा देवी ट्रस्ट को जाए इस कारण हाँ लेकिन हुकम साथ इनका उस ट्रस्ट से क्या लेने देना पुलीस विडोफंड है यूरो जिसके चालक फतेय सिंग जी है है के नहीं हाँ हा लेकिन लेकिन वो ट्रस्ट्ट तो रामचरंड सिंग जी का है रामचरंड सिंग जी यही karena है कि आपने रामचरंड जी के साथ मिलकर ये पूरा शड्यांतर रचा ताकि 70 करोड की वो संपत्ती को लेकर आप दोनों लापता हो जाए यहां से क्या यह जई है यह नहीं लेकिन यह आपको किशने का रे राम चरण जी ने पुलिस को बयान दिया है आप ही की टीम को बयान दिया है आपको पता नहीं हा लेकिन यह आइडिया मेरा नहीं था यह सारी प्लानिंग उसी की थी अ प्लान उनीक था लेकिन इसमें आप भी तो शामिल थे थे या नहीं हा थ अब गोली खाई या नहीं आपने गोली मतलब जो गोली मैंने आपको खिला ही वो गोली आप निकल गए वस्तविक्ता में रांद चरंण से जीना से कोई बयार नहीं दिया लिजे एक और गोली खाई है मुखा स्वाद अच्छा हो जाएगा निजे लीजे मुखा स्वाद अच्छा करने के बाद में जरा बाकी की कहानी निया अधीश महते को सुनाई कुणर अभी मन्यू सिंग अपनी करोणों की जायदाद गिर्जा देवी ट्रस्ट को सोंपना चाहते थे जब यह बात सामने आई तो तो मैंने और रामचरंण सिंग ने अलान मनाया कि कि जैसी यह जायदाद में मिलेगी हम हम फरार हो जाए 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 फिर पता नहीं क्या हुआ अब कुणर ने अपना इरादा बदल दिया और और उन्हों ने अपनी जायदाद अमरीत को सोंपने की तैयारी शुरू करती अपर मैंने सोचा कि कि उसी पुराने मैंने एक नकली जानवर का बेश बनाया और अमरीत को मार दिया और उसका इलजाम दूलवा पे लगया दिया लेकिन जराब फिर इस केड़ी पाठक ने बुलवा को जमानत पर रिहा करवा दिया और इधर रणेबीर को जैदाद का वारिस बनाना चाहा गया हमने फिर वही पुराना तरीका अपनाया और रणेबीर को मार दिया रणेबीर की गंद से फिर हमने बुलवा को जखनी कर दिया उसके बाद हमें लगा कि कि सारी जैदाद ट्रस्ट को चली जाएगी लेकिन फिर हमें वकील जजवानी ने बताया कि ये तो वसीयत बुलवा के नाम करने की तैयारी की जा रही है तो बस हमने उसी रात को सबसे पहले कुमर को मार दिया और बड़ी सफाई से मैंने खोर के नाकूनों से अपना बाल निकाल कर राजमाता के बाल इसमें डाल दिया लेकिन जब राजमाता ने भी वही निष्चे किया जो कुमर ने किया था तो तो मैंने उन्हें भी मारने की नाकाम कोशिश की और उससे पहले उससे पहले मैंने एक दरिंदे का भेष महिपाल जी के कमरे पे चुपा दिया ताके अगर बुलवा बच भी जाए तो शक उन पर जाए मुझ पर नहीं आपके राइट हैंडेड नहोने के कारण आपका प्लाइन रॉंग हो गया पते सिंग जी इतना तो सोचना चाहिए था कि जो वर्दी आपको लोगों की रखवाली करने के लिए दी गई थी उसी वर्दी में आपने उनहीं की जाहन ली आम नागरिक किस पर विश्वास करेगा प्रदीबक शेही थमता है ये रॉंडर तो डिफेंस रेस्ट ये अदालत इंस्पेक्टर फते सिंग को अमरिज सिंग रन्वीर सिंग और कुणर अभीमन्यु परताव सिंग के कतल के जुर्म में दोशी मानते हुए फॉरान हिरासत में लेने का हुकम देती है और साथ ही साथ कजरी देवी के खिलाफ जूटी गवाई देने के जुरुम में माईपाल सिंग और राज माता सिद्धी देवी को भी हिरासत में लेने का हुकम देती है ये अदालत कजरी से साहनबुती रखते हुए उसे भारी हरजाना देने का वाइदा करती है और उसे और उसके बेटे बुलवा को हर इल्जाम से बाइज़त बरी करती है केस इस क्लोज़ केड़ी जी अब आई बात समझ में है तेरी की आपके नाम का फुल फॉर्म जारने का मौका आरे हाथ से निकल गया चिंता की कोई बात नहीं शेखावत जी ये मौका कईयों से छूटा है पहले भी चलिए केड़ी न सही के का ही फुल फॉर्म बता दीजे उल्ली के किसी विद्वान ने गहा था शेखावत जी क्या धूरी जानकारी अज्ञानता से अधिक खतरनाक होती है हाफ नॉलेज़ज इस देन इग्नोलेट्स फिर कभी थैंक यू सच कहते है मा के प्रेम से बढ़कर इस जग में और कुछ नहीं करें प्रेम से बढ़कर रावीजे गैला के खते है क्लिक था शो लिंक सब्सक्राइब एए टाउच्ट ऑज़ लिए विद्वेश्ट कर दो